नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। Banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र के मोजाहिदपुर गांव स्थित नवसर्जित विद्यालय परिसर आपसी विवाद को लेकर हुई मारपीट में रण क्षेत्र में तब्दील हो गई। ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार विद्यालय की रसोइया ने आकर सूचना दिया कि विद्यालय में बदमाश घुस आए हैं। सूचना मिलने पर ग्रामीणों की भीड़ विद्यालय परिसर में उमड़ गई और विद्यालय में मौजूद दो युवकों को पीट दिया। मौके पर युवक अमूल झा एवं गगन झा ने बताया कि मेरे भाई आनंद झा मेरी अनुपस्थिति में amarpur स्थित मेरे आवास पर आकर मेरी मां के साथ मारपीट किया एवं पत्नी के साथ अभद्र व्यवहार करते हुए मां को एक नंबर देते हुए कहा कि जब तुम्हारा बेटा आएगा तो इस नंबर पर कॉल करने के लिए कह देना। जब मैं घर आया तो घटना की जानकारी मेरे मां ने मुझे दिया। जब मैंने भाई के द्वारा दिए गए नंबर पर बात किया तो भाई ने मुझे बातचीत करने के लिए विद्यालय बुलाया। जब मैं विद्यालय पहुंचा तो साजिश के तहत मेरे साथ मारपीट की घटना को अंजाम दे दिया। इन्होंने बताया इनका भाई अनंत झा ने प्रेम विवाह किया है और भाई की पत्नी नीलम भारती नवसर्जित प्राथमिक विद्यालय में प्रधानाध्यापक के पद पर कार्यरत है। विवाह के बाद भाई अलग रहता है और आए दिन घर पर आकर मां व मेरी पत्नी के साथ मारपीट करता है। उधर दूसरी तरफ विद्यालय में हुई मारपीट के बाद विद्यालय परिसर में अफरा तफरी का माहौल बन गया। घटना की सूचना मिलते ही गश्ती कर रहे सहायक अवर निरीक्षक सुधा यादव दोनों युवकों को ग्रामीण के चंगुल से छुड़ाकर अपने साथ थाना ले आई। समाचार प्रेषित करने तक दोनों पक्षों की ओर से आवेदन देने की प्रक्रिया की जा रही थी। amarpur थाने में पदस्थापित सर्किल इंस्पेक्टर वकील प्रसाद यादव की तबादले पर विदाई समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में बीडीओ राकेश कुमार एवं थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय के द्वारा पुलिस इंस्पेक्टर को फूलों का गुलदस्ता एवं सिल्क चादर देकर सम्मानित किया गया। मौके पर थाना अध्यक्ष बाबू ईश्वर ने कहा कि इंस्पेक्टर सर हम लोगों का हमेशा मार्गदर्शन करते थे। सभी पुलिसकर्मी इनके द्वारा बताए गए मार्गों पर चलते थे। नौकरी में तबादले का दौर चलते रहता है, लेकिन पुलिसकर्मी अपने कुशल व्यवहार से क्षेत्र में अपनी अलग पहचान छोड़ जाते हैं। इंस्पेक्टर वकील प्रसाद यादव के द्वारा किए कार्यों को कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। विदाई समारोह में थाने में पदस्थापित अवर निरीक्षक रामाश्रय प्रसाद, राजीव रंजन, रामाशंकर सिंह, सहायक अवर निरीक्षक खुर्शीद आलम, सुधा यादव समेत अन्य पुलिसकर्मी व जनप्रतिनिधि उपस्थित थे। amarpur शहर के 8 किलोमीटर दूर पहाड़ों की तलहटी के मनोरम वादियों में अवस्थित बाबा ज्येष्ठ गौरनाथ महादेव मंदिर शिव, शव और शक्ति का अनूठा संगम है।
आदिकाल से ही आसपास के ग्रामीण समेत दूर दराज के लोग यहाँ माथा टेकने आते हैं और अपनी अपनी मन्नतें मांगते हैं। बाबा ज्येष्ठ गौरनाथ महादेव में मांगी गई सभी मुरादें पूरी करते हैं। मान्यताओं के अनुसार पूरे पृथ्वी पर यह पहला शिवलिंग है, जिस कारण इसे ज्येष्ठ शिवलिंग के नाम से जाना जाता है। तत्कालीन गैर वंश के राजा ने इस जगह मंदिर का निर्माण कराया, तब से इस ज्येष्ठ गौरनाथ महादेव मंदिर के नाम से जाना जाता है। मंदिर के पूरब दिशा में Chandan नदी के बीचों बीच दानवीर कर्ण की चिता भूमि है। महाभारत काल के अनुसार दानवीर कर्ण ने मृत्यु के समय भगवान कृष्ण से वचन लेते हुए कहा कि मेरी चिता वैसी जगह जलाई जाए जहां एक भी चिता नहीं जलाई गई हो। भगवान श्री कृष्ण ने दानवीर कर्ण का सब लेकर पूरी दुनिया का भ्रमण करते हुए Chandan नदी के तट पर आए और अपने हाथों में दानवीर कर्ण की चिता जलाई। इस जगह की सबसे बड़ी खासियत यह है कि नदी में बाढ़ आने के बाद भी चिता स्थल नहीं डूबती है, जिसका उदाहरण सन 1995 में आई बाढ़ में देखने को मिली। मंदिर के पश्चिम में पहाड़ों के ऊपर मां दक्षिणेश्वर काली की मंदिर है। बाबा ज्येष्ठ गौर नाथ मंदिर में पूजा करने के बाद श्रद्धालु चिता भूमि एवं मां दक्षिणेश्वर काली की पूरी श्रद्धा से पूजा अर्चना करते हैं। प्रत्येक वर्ष सावन माह में श्रद्धालु सुल्तानगंज स्थित उत्तर वाहिनी गंगा से जल भरकर पैदल डाक बम पैदल चलते हुए बाबा ज्येष्ठ गौर नाथ महादेव मंदिर में जलार्पण करते हैं। महाशिवरात्रि पर तीनों दिनों तक मंदिर में विशाल मेला का आयोजन किया जाता है। साथ ही महाशिवरात्रि के दिन गाजे बाजे के साथ बड़े ही धूमधाम से शिव बारात निकाली जाती है। कई सामाजिक संगठनों ने बाबा ज्येष्ठ गौरनाथ महादेव मंदिर को राजकीय दर्जा देने की मांग की है, ताकि विदेशों में भी सैलानी यहां आकर मंदिर का दर्शन कर सकें। amarpur थाना क्षेत्र के छोटी सिहुड़ी गांव स्थित गिदरमारा पोखर के समीप एक दुकान से amarpur थाने में पदस्थापित अवर निरीक्षक ने 175 ग्राम गांजा के साथ एक महिला को गिरफ्तार करते हुए थाना परिसर लाया। गिरफ्तार महिला छोटी सिहुड़ी गांव निवासी दिवाकर दास की पत्नी सरिता देवी बताई गई। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार गश्ती के दौरान एक व्यक्ति को गुमटी से कुछ खरीदते देख युवक को रुकने का इशारा किया, लेकिन युवक भाग गया। शक होने पर गुमटी की तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान गुमटी से प्लास्टिक की थैले में रखे 175 ग्राम गांजा बरामद किया गया। बरामद गांजा के साथ महिला को गिरफ्तार कर लिया गया। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने बताया, गिरफ्तार महिला के खिलाफ narcotics drugs and psychotropic act के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए महिला को न्यायिक हिरासत में banka भेज दिया गया है।
सोमवार को health and wellness centre Panjwara में कोरोना टीकाकरण के लिए पहली बार शिविर का आयोजन किया गया। कोरोना टीकाकरण को लेकर लोगों में खासा उत्साह देखा गया। सुबह से क्षेत्र के बुजुर्ग अस्पताल पहुंचने शुरू हो गए थे। इस दौरान 60 वर्ष और उससे अधिक उम्र के महिला और पुरुषों का कोरोना टीकाकरण किया गया। वहीं इस दौरान 45 से 59 वर्ष के उम्र सीमा के बीमार लोगों का भी टीकाकरण इस दौरान किया गया। panjwara में पहला टीका panjwara निवासी महिला शकुंतला देवी को दिया गया। कोरोना टीकाकरण के लिए आने वाले बीमारी और बुजुर्गों के लिए ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन की व्यवस्था थी और लाभुक कागजात के साथ अस्पताल के अंदर पहुंचे, जहां उनका टीकाकरण किया गया। वहीं टीकाकरण को लेकर health and wellness centre Panjwara के चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर दिनेश कुमार ने बताया, कोरोना टीका पूरी तरह से सुरक्षित है। मौके पर अस्पताल की ANM Rita Kumari, Sabita Kumari, ICT coordinator Alka Singh सहित अन्य मौजूद रहे। Banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र के महमदपुर गांव स्थित प्राथमिक विद्यालय परिसर में अधिकारियों की पहल पर जलमीनार निर्माण का कार्य शुरू कर दिया गया है। बता दें, विगत 6 माह पूर्व पीएचडी विभाग के द्वारा 7 निश्चय योजना के तहत जल मीनार कार्य किया जाना था, जिसकी खुदाई भी अधिकारियों के द्वारा किया गया था, लेकिन वार्ड नंबर 14 के वार्ड सदस्य पति ग्रामीणों के सहयोग से जल मीनार निर्माण कार्य रोक देते थे। ग्रामीणों का कहना था कि विद्यालय की 82 डिसमल जमीन है और विद्यालय की जमीन पर जल मीनार नहीं बनाई जाएगी। वहीं सोमवार के दिन amarpur सीओ स्वाति कृष्णा, बीडीओ राकेश कुमार, नगर पंचायत के कार्यपालक पदाधिकारी नीलम श्वेता, थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय एवं पीएचडी विभाग के जई कार्यस्थल पर पहुंचकर मामले की छानबीन की। थानाध्यक्ष ने कार्य शुरू करवाते हुए स्पष्ट निर्देश दिया कि निर्माण कार्य में बाधा डालने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अधिकारियों के पहुंचने पर जल मीनार निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया है। Banka जिले के Chandan प्रखंड मुख्यालय के बगल गौरीपुर में एक ट्रैक्टर मजदूर की अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का, लेकिन उससे पहले आप सबसे आग्रह है कि अगर आपने अब तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आप हमारा Facebook पर न्यूज़ देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लें। तो फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।